Google Pay payment history या Google Pay transaction history delete कैसे करते हैं, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले google pay को ओपन कर लीजिए। इसके बाद प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दें। इसके बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन आपको खुलेगा, तो इस पेज को स्क्रॉल अप कर देंगे। तो यहाँ पे आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं, इसके बाद प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फर्स्ट नंबर पे ही आपको मिल जाएगा डाटा एंड पर्सनलाइजेशन, यहाँ पे आप क्लिक कर दें। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं गूगल अकाउंट यहाँ पे लिखा हुआ छोटे से अक्षर में, हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं। तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देंगे, जहां से आप google pay का ट्रांजैक्शन हिस्ट्री आप डिलीट कर पाएंगे। इसके बाद डायरेक्ट आप इस पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको क्या सेलेक्ट करना है, जो भी आप google pay में ईमेल आईडी दिए हैं वही ईमेल आईडी यहाँ पे क्लिक करके उसी ईमेल आईडी को यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे, तभी आप google pay का transaction history delete कर पाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए हैं। इसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो जो आपने लॉक लगाया है मोबाइल में या फिंगरप्रिंट या कोई भी आपने लॉक लगाया है वह लॉक यहाँ पे इंटर कर देंगे। इसके बाद यह पेज खुलेगा, तो इस पेज को स्क्रॉल अप कर देंगे। तो यहीं से आप google pay का ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट कर पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं डिलीट का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे आपने जो भी ट्रांजैक्शन किया होगा वो यहाँ पे शो करेगा और यही सब ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को आप डिलीट कर पाएंगे। डिलीट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं एक क्रॉस का ऑप्शन दिया गया है, इस वाले क्रॉस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो है डिलीट ऑटोमेटिक यहाँ पे हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं डिलीट कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे गो it वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे, ये पूरी तरीके से डिलीट हो जाएगा। लेकिन अगर आपको आ, सभी को डिलीट करना है वो कैसे डिलीट करेंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक डिलीट का ऑप्शन दिया गया है, डिलीट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे लास्ट एक घंटे का डिलीट कर सकते हैं, लास्ट एक दिन का डिलीट कर सकते हैं, उसके बाद ऑल टाइम का डिलीट कर सकते हैं और कस्टम भी कर सकते हैं किस डेट से किस डेट तक आपको डिलीट करना है। तो हमें जो है एक दिन का डिलीट करना है तो यहाँ पे लास्ट डे पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जो है एक दिन का यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। कुछ इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक transaction history delete करना है, अगर आपको यहाँ पे एक या दो transaction history delete करना है तो यहाँ पे क्रॉस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके इस तरह से आप यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं डिलीट कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको सभी को डिलीट करना है तो फिर से डिलीट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे, ऑल टाइम पे क्लिक करके आप यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे ऑल टाइम पे डिलीट नहीं करेंगे क्योंकि हमें एक दिन का ही डिलीट करना था, इसीलिए हम यहाँ पे एक दिन का हम यहाँ पे डिलीट कर दिए हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे google pay का ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट कर पाएंगे।